नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं उसके साथ मैं हूँ रूहानी। खिलाड़ी का जीवन जो होता है बहुत मुश्किलों से भरा होता है। माता पिता की उम्मीदें होती हैं, परिवार की उम्मीदें होती हैं, देश की नज़रें टिके होती हैं और कहीं ना कहीं जब वो जर्सी पहनता है देश के नाम की या फिर अपने राज्य के नाम की, अपने यूटी के नाम की, तो एक गर्वान्वित वो एक भावना जो है उसके दिल में आती है कि हाँ, मैं कुछ कर रहा हूँ, अपने देश के लिए कर रहा हूँ, अपने राज्य के लिए कर रहा हूँ, अपने केंद्र शासित प्रदेश के लिए कर रहा हूँ, अपनी देश की मिट्टी के लिए कर रहा हूँ, भारत माता के लिए कुछ कर रहा हूँ। हर एक व्यक्ति जब एक स्पोर्ट्समैन बनता है, जब एक खिलाड़ी बनता है, तो उसको यही सिखाया जाता है कि हार नहीं माननी है, आखिरी दम तक लड़ना है। ये हमेशा से एक स्पोर्ट्समैन के दिल में होता है, I don't give up. लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे युवा हैं जो सेकंड फेज़ RehbareKhel से ताल्लुक़ रखते हैं। इनको कहीं ना कहीं आश्वासन दिया गया था कि आपको नौकरी मिलेगी, लेकिन वो उम्मीदें धरी की धरी रह गई। लेकिन अभी भी कह रहे हैं we won't give up. तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर लिखा गया है कि सेकंड फेज़ की जो RehbareKhel की जो पॉलिसी थी, जो पूरी तरह से आश्वासन इनको दिया गया था कि आपको नौकरी पर लगाया जाएगा, अभी तक वो लिस्ट नहीं निकली है, अभी तक उस तरह की पॉलिसी फ्रेम नहीं हुई है। वहीं यहाँ पर अगर हम कहें तो ये लिखा गया है, क्या कोई हमारे भविष्य के लिए सोचेगा, क्या कोई सोचेगा कि आगे जाकर हम क्या करेंगे, क्योंकि हमने देश के लिए बहुत कुछ किया है, हमने मेडल्स लिए हैं, हमने कहीं ना कहीं देश को गर्व महसूस कराया है। और यहाँ पर भी वही तस्वीर है कि देश की बेटियों की बात की जाए, देश के बेटों की बात की जाए, सब एक, एक ही जहन में सवाल रख रहे हैं, क्या जॉब सिक्योरिटी है, क्या नौकरी मिलेगी, क्योंकि देश में कहीं ना कहीं संकट है, अर्थव्यवस्था डगमगाई है, पटरी पर तो आ रही है लेकिन धीरे धीरे समय लगेगा, लेकिन बेरोजगारी दर की बढ़ोतरी जो है लगातार चल रही है और यहाँ पर इंसाफ की मांग की गई। इनसे बात करेंगे, आपका क्या नाम है?
सर, मेरा, मेरा नाम रोहित है। मैं unemployed, unemployed physical education sports association Jammu district का प्रेसिडेंट हूँ। मैम, 2017 में बीजेपी और पीडीपी की कोalition गवर्नमेंट थी, उन्होंने एक पॉलिसी निकाली थी RehbareKhel फिजिकल एजुकेशन टीचर। उसमें टोटल पोस्टें 7,311 पोस्टें थी। उन्होंने वो पोस्टें हमें दो फेज़ में निकालनी थी। फर्स्ट फेज़ उन्होंने निकाल दिया, सेकंड फेज़ उन्होंने हमें कहा था कि हम 6 मंथ में आपका सेकंड फेज़ निकालेंगे। आज 3 साल हो रहे हैं, हमारा सेकंड फेज़ आज तक नहीं आया। हमारे 200 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जो एवरेज हो चुके हैं। कुछ स्टूडेंट्स को 3 मंथ, 6 मंथ, 1 साल रहता है एवरेज होने में। हमें एलजी सर से हमारी यही अपील है, हमारा सेकंड फेज़ जल्द से जल्द रिलीज़ किया जाए।
तो इस समय ये कितना समय हो गया जब आपको आश्वासन सा मिला था?
मैम, 3 साल से हमें कह रहे हैं कि हम 3 साल से कि 6 मंथ।
अच्छा, उन 3 सालों में आपने किसी से मुलाकात करने की कोशिश की कि हमारे फेस का क्या हुआ?
हाँ। मैम, हमारे पास मैं रविंद्र रैना सर के पास भी गए हैं, जम्मू सेक्रेटरीट भी गए हुए हैं, हम बड़े लीडर्स के पास गए हुए हैं। हमने उन्होंने हमें बोला कि हम निकालेंगे, मैं आज तक नहीं निकाला। और, और जो और विंटर, विंटर में जम्मू जनवरी फरवरी में जम्मू सेक्रेटरीट में हमें कहा है कि हम अप्रैल मई में आपका सेकंड फेज़ निकालेंगे। तो मैम अभी तो आज जुलाई हो रहा है, हमारा सेकंड फेज़ आज तक नहीं आया। हमारे बहुत से स्टूडेंट्स जो एवरेज हो चुके हैं, कुछ होने वाले हैं।
तो इस समय परिवार किस स्थिति में है आपकी? क्योंकि आपने तो बहुत उम्मीदें जगाई थी कि हम एक खिलाड़ी हैं, हम देश के लिए खेल रहे हैं, जम्मू कश्मीर के लिए खेल रहे हैं, आगे भविष्य उज्जवल है।
मैम दो दो हज़ार नौ नौ से मैं स्टे, स्टेट में ज्वाइन किया है मैंने मैम। घर वालों ने ये सोचा था कुछ स्पोर्ट्समैन बन के कुछ आगे इनके लाइफ बनेगी, कोई जॉब लगेगी, इसलिए हमने फिज हमने सोचा कि हम फिजिकल एजुकेशन में चले जाएंगे, हमारी फील्ड है, हम इसमें जाएंगे। मैं आज आज तक हमारा कुछ नहीं मर रहा, घर वाले भी हमारे अब दुखी हो गए हुए हैं, हमें कोई रोज़गार नहीं मिल रहा, तो हम जाएं कहाँ पे?
चलिए, आपसे जानने की कोशिश करूंगी, आप किस खेल से जुड़ी हैं?
खो खो से।
खो खो से। तो एक लड़की के लिए खेलना कितनी मुश्किलों भरा होता है?
सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने हमारे लिए अपना कीमती टाइम निकाला। तो दूसरा, हमारी ये अपील है गवर्नर साहब से कि जो हम सेकंड फेज़ का जो इंतज़ार कर रहे हैं वो जल्दी से जल्दी रिलीज़ किया जाए और हमें अपॉइंट किया जाए, क्योंकि हमारे बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं वो ओवरेज हो चुके हैं और हमारे पास भी अब जॉब के लिए थोड़ा टाइम बचा है। तो हम चाहते हैं कि इस टाइम में हमें जो है सेकंड फेज़ जो है रिलीज़ किया जाए और हमें अपॉइंट किया जाए।
कोरोना काल है, लेकिन कहीं ना कहीं मानती हैं कि व्यथा ऐसी है, मजबूरी ऐसी है कि आपको बाहर आना पड़ रहा है। जब सबको कहा जा रहा है कि घर में बैठिए, आवश्यकता पड़ने पर निकलिए, आप बाहर आ रही हैं।
क्या करें, ये हमारी मजबूरी है, मजबूरी के कारण हमें बाहर आना आना पड़ रहा है। अगर नहीं आएंगे तो फिर हमारी कौन सुनेगा? बाहर आ रहे हैं, हम इतने प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तब भी हमारी कोई नहीं सुन रहा है। अगर हम घर में बैठेंगे तो हमारी आवाज़ कोई नहीं सुनेगा।
अच्छा, खेलों को बढ़ावा देने की बात की जा रही है कि देश में खेलो इंडिया, खेलो इंडिया इस तरह की मुहिम है, आप सब लोग उससे जुड़े होंगे, तो उस समय आपने किस तरह से खेलों को बढ़ावा दिया था जब आप एक खिलाड़ी के तौर पर रिप्रेजेंट कर रहे थे?
जैसे गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीमें निकाली हुई हैं, खेलो इंडिया, तो अगर फिजिकल टीचर ही नहीं होंगे तो इन स्कीमों का क्या बेनिफिट है?
चलिए सर, आपसे मैं एक सवाल करना चाहूँगी। कोरोना काल है, लेकिन आप बाहर हैं और तमाम जो आपके युवा हैं सड़कों पर हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, सेकंड फेज़ की पॉलिसी जो फ्रेम नहीं की गई, इस समय किस तरह की स्थिति जो है, उनका मानसिक किस तरह की स्थिति है, कितनी परेशानी का सामना कर रहे हैं?
मैम, वो जो हमारे जितने स्टूडेंट्स हैं वो आना चाहते हैं यहाँ पे। मैं कोरोना कोरोना के चक्कर में वो नहीं आ पाए। श्रीनगर में हमारे जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, गवर्नमेंट हमारी नहीं सुन रही है, कोई कोई भी गवर्नमेंट हमारी नहीं सुन रही है। अब हम जाएँ कहाँ पे? जितने भी स्टूडेंट हैं, कोई आधे बच्चे हैं वो आने के लिए तैयार नहीं है, कोई आ, आना चाहते हैं। अब कुछ हम इसके बाद अगर हमारी नहीं सुनी, पंद्रह बीस दिन में हमारी नहीं सुनी गई तो तो हम ये रोड ब्लॉक करेंगे। हम सारी डिस्ट्रिक्ट के, जम्मू कश्मीर की सारी डिस्ट्रिक्ट के जाके।
अभी इस पॉलिसी के साथ कितने जो युवा जुड़े हुए हैं?
मैम, इस पॉलिसी से कम से कम सात हज़ार जो हमारे स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं।
हर एक डिस्ट्रिक्ट में?
हमने पूरा टोटल जम्मू कश्मीर में।
जम्मू
हाँ जी मैम, सात हज़ार स्टूडेंट जुड़े हुए हैं।
तो जब आपको कोई मेडल मिलता है तो कोई मंत्री की बात की जाए या किसी राजनीतिक दल के नेता की बात की जाए, ट्वीट बड़े आते हैं। इस समय कोई ट्वीट आया है आपके लिए कि आपको इंसाफ दिलाएंगे?
मैम, कोई ट्वीट नहीं आया।
कोई ट्वीट नहीं आया हमारे लिए। ये खाली जो भी हमें मेडल्स मिलते हैं ग्राउंड पे मिलते हैं, खाली अब यही कहूँगा कि ये खाली फॉर्मेलिटी करते हैं कि आपको हाँ बस हाँ।
तस्वीरें खिंचाने के लिए आते हैं, लेकिन आपकी कोई मजबूरी नहीं सुन रहा।
कोई नहीं सुनता मैम मजबूरी, ये खाली वही आती है फॉर्मेलिटी करने के लिए आते हैं कि मेडल दे दे प्लेयर को। अब यही देख लो, जब हमारे जो अभी जूनियर कोचेज़ का मुद्दा है, वो हमारे जम्मू कश्मीर में जितना भी है ना स्पोर्ट्स पर्सन है, सब खज्जल हो रहा है। कुछ
आपको नहीं लगता कि यहाँ पर दावेदारी बहुत हो रही है और ज़मीनी सतह पर काम नहीं हो रहा है? क्योंकि स्टेडियम्स की बात की जाए तो वो भी कभी कहीं ना कहीं उसका इंफ्रास्ट्रक्चर की बात होती है, मुहिम उठती है कि कब बनेगा, कब बनेगा, तब जाकर इस तरह की चीज़ें होती है। और अभी अगर वो तीन हज़ार सैलरी ले रहे हैं, क्या वो उसमें घर का गुजारा कर पा रहे हैं?
मैम मैं जो हमारे जो भी फ़र्स्ट फेस में जो लगे हुए हैं, हम उनका भी हम कहते हैं कि उनका टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा है, उनकी सैलरी भी कम है। हम गवर्नर साहब से यही अपील करेंगे उनकी सैलरी भी हाई करें और उनका टाइम पीरियड भी थोड़ा इंक्रीज करें।
चलिए, साफ तौर पर ये कहा जा रहा है कि इनके भविष्य के लिए कौन सोचेगा, इनके लिए कौन सोचेगा। और ये देखिए, ये तस्वीर जो है ये बयां कर रही है कि हमारे भविष्य के लिए कौन सोचेगा। क्या लग रहा है भविष्य क्या है?
मैं तो गवर्नर साहब से मेरी यही अपील है कि जल्दी से जल्दी सेकंड फ़ेज़ जो है वो रिलीज़ किया जाए।
भविष्य क्या लग रहा है, फ्यूचर क्या लग रहा है? क्योंकि काफ़ी समय से बेरोजगार हैं आप, मुश्किलों का सामना कर रहे हैं।
बहुत मुश्किलों का सामना करके मैम ऐसे
आप कौन से स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखते हैं?
मैम खो खो से।
खो खो से।
जी मैम।
चलिए, साफ तौर पर काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना कर रहे हैं और एक ही सवाल है कि हमारे भविष्य के लिए कौन सोचेगा, कौन हमारे लिए आगे आएगा? क्या कोई अधिकारी आएगा, क्या ब्यूरोक्रेट आएगा, या फिर कहूँ कोई नेता आएगा? राजनीतिक दल में राजनीति तो बहुत होती है, लेकिन क्या इन युवाओं की आवाज़ कोई बुलंद करेगा? ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि आगे आने वाला समय जो है, देश में बेरोज़गारी दर में बढ़ोतरी हो रही है और अगर इस तरह से जब आश्वासन दिए जाते हैं और उसके बाद वो फेज़ के जो पॉलिसी है वो फ्रेम ही नहीं की जाती RehbareKhel 2nd phase की, तो कहीं ना कहीं बहुत से युवा अब इस पर कर रहे हैं कि आगे क्या होगा, भविष्य क्या होगा। इसी के साथ कैमरामैन गुलशन कुमार के साथ मैं रूहानी आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।